देखिए, आज के इस वीडियो में हम ritikal किसे कहते हैं, इसके कुछ मुख्य बिंदु, रीतिकाल की विशेषताएं और साथ ही साथ जानेंगे रीतिकाल के प्रमुख कवि और उनकी रचनाएं। तो देखिए, रीतिकाल का सबसे पहले देखते हैं काल संवत। तो इसका काल संवत 1700 से संवत 1900 तक रहा। ठीक है, कभी-कभी पूछ लेता है कि रीतिकाल का काल संवत बताइए, तो 1700 से 1900 तक। ठीक है, अब कुछ मुख्य बिंदु। विशिष्ट पद रचना को रीति कहते हैं। रीति किसे कहते हैं? तो विशिष्ट पद रचना को ही क्या कहते हैं? रीति कहते हैं। सर्वप्रथम वामन ने इसे काव्य की आत्मा घोषित किया। किसको? रीतिकाल को। ठीक है, तो काव्य की आत्मा भी कहते हैं रीतिकाल को। ठीक है, और आचार्य पंडित विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने इस काल को श्रृंगार काल भी माना है। किसने? आचार्य पंडित विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने इस काल को श्रृंगार काल भी माना है। ठीक है, तो अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि अब दूसरे पेज में जाएंगे हम। अब देखिए रीतिकाल, तो वहाँ का भी जो लक्षण के आधार पर ध्यान में रखकर रचा जाता है रीतिकाल कहलाता है। अर्थात जो रीतिकाल है उसमें काव्य को लक्षण के आधार पर ध्यान में रखकर रचा गया है। और रीतिकाल की प्रमुख तीन धाराएं हैं, या इनको तीन धाराओं में विभाजित किया गया था। तो रीतिबद्ध काव्य, रीति मुक्त काव्य और रीति सिद्ध काव्य। रीतिकाल को के काव्य को तीन धाराओं में विभाजित किया गया है, रीतिबद्ध काव्य, रीति मुक्त काव्य और रीति सिद्ध काव्य। अब देखते हैं हम ritikal ki visheshta. देखिए रीतिकाल की विशेषता नंबर एक है सांसारिक सुख की प्रधानता। रीतिकाल में सांसारिक सुख की प्रधानता बताई गई। कवियों का राज्य आश्रित होगा होना, यहाँ मिस्टेक से होगा लिख गया है, आप इसे होना करिएगा। ठीक है, और मुक्तक और रीति, मुक्तक और गीति काव्य की प्रधानता। नंबर चार, ब्रज भाषा में काव्य रचना और वीर रस और श्रृंगार रस की प्रधानता। ये रीतिकाल की प्रमुख विशेषताएं रही। सांसारिक सुख की प्रधानता, कवियों का राज्य आश्रित होना, मतलब राज्य पर, राजा पर आश्रित होना, मुक्तक और गीति काव्य की प्रधानता, ब्रज भाषा में काव्य की रचना और वीर रस और श्रृंगार रस की प्रधानता। ये है रीतिकाल की कुछ प्रमुख विशेषताएं। अब देखते हैं हम रीतिकाल के प्रमुख कवि और उनकी रचनाएं।
अब देखिए रीतिकाल के प्रमुख कवि और उनकी रचनाएं। देखिए इसके प्रमुख कवि कौन कौन है? केशवदास, भूषण, बिहारी, घनानंद और पद्माकर, ये इसके प्रमुख कवि है। एक तो केशवदास, भूषण, बिहारी, घनानंद और पद्माकर। और केशवदास की जो रचना है वो है कवि प्रिया, रसिक प्रिया। केशवदास की रचना बोलिए, कवि प्रिया और रसिक प्रिया। भूषण की शिवराज भूषण और छत्रसाल दशक। ठीक है, दो रचनाएं हो गई आपकी, एक तो केशवदास की कवि प्रिया और रसिक प्रिया, भूषण की शिवराज भूषण और छत्रसाल दशक। बिहारी, बिहारी जी की केवल एक ही रचना है, बिहारी सतसई। घनानंद, सुजान सागर और वीरहा लीला। ठीक है, घनानंद की रचनाएं कौन कौन सी है? सुजान सागर और विरहा लीला। और पद्माकर की राम रसायन और गंगा लहरी। तो ये इनकी प्रमुख रचनाएं थी। केशवदास की फिर से बोलिए, कवि प्रिया, रसिक प्रिया, भूषण, शिवराज भूषण और छत्रसाल दशक। बिहारी की बिहारी सतसई, घनानंद, सुजान सागर, विरह लीला और पद्माकर है राम रसायन, गंगा लहरी। अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक एक कर कर, और अपनी कॉपी में अच्छे से लिखिएगा, एक या दो बार अच्छे से पढ़िएगा। देखिए अब यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए।